नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी लोगों का शक्ति कुंज चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की कृपा दृष्टि हम सभी पर बनी रहे, यही मंगल कामना है। आज का पंचांग शुरू करने से पहले चलिए हम और आप मिलकर भगवत गीता का एक श्लोक अर्थ सहित पढ़ते हैं। न मे पार्थ अस्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन, न अनवाप्तम अवाप्तव्यम वर्त एव च कर्मणि। अर्थात हे पृथापुत्र, तीनों लोकों में मेरे लिए कोई भी कर्म नियत नहीं है और न ही मुझे किसी वस्तु का अभाव है और न ही किसी वस्तु की आवश्यकता ही है, तो भी मैं नियत कर्म करने में तत्पर रहता हूँ। भगवत गीता का श्लोक पढ़ने के पश्चात आइए शुरू करते हैं आज का पंचांग। आज 23 जुलाई 2023 दिन रविवार है। आज का सूर्योदय सुबह 5:37 पे है और चंद्रोदय सुबह 10:15 पे है। सूर्यास्त शाम में 7:18 पे है और चंद्रास्त रात्रि में 10:39 पे है। मास श्रावण अधिक मास है। अतिथि पंचमी तिथि है जो कि सुबह 11:44 तक है। उसके पश्चात षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। योग परियोग है जो कि दोपहर में 2:17 तक है। उसके पश्चात शिव योग प्रारंभ हो जाएगा। वार रविवार है, अपक्ष शुक्ल पक्ष है। नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है जो कि शाम में 7:47 तक है। उसके पश्चात हर्ष नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। करण बालवकरण है जो कि सुबह में 11:44 तक है। उसके पश्चात कौलवकरण प्रारंभ हो जाएगा जो कि रात्रि में 12:47 तक है। उसके पश्चात तैतिल करण प्रारंभ हो जाएगा। शक संवत 1945 शोभाकृत, विक्रम संवत 2080 नल। चंद्र राशि कन्या है, सूर्य राशि कर्क है और सूर्य नक्षत्र पुष्य है। ऋतु वर्षा ऋतु है और अयन दक्षिणायन है। आइए आज के शुभ समय के बारे में जानते हैं। आज का ब्रह्म मुहूर्त सुबह 4:15 से प्रारंभ होकर सुबह 4:56 तक है। प्रातः संध्या का समय सुबह 4:35 से प्रारंभ होकर सुबह 5:37 तक है। अभिजीत मुहूर्त दोपहर में 12 बजे से प्रारंभ होकर दोपहर में 12:55 तक है। विजय मुहूर्त दोपहर में 2:44 से प्रारंभ होकर दोपहर में 3:39 तक है। सायं संध्या का समय शाम में 7:18 से प्रारंभ होकर शाम में 8:20 तक है और गोधूली मुहूर्त शाम में 7:16 से प्रारंभ होकर शाम में 7:37 तक है। अमृतकाल का समय सुबह 11:44 से प्रारंभ होकर दोपहर में 1:32 तक है। निष्ठा मुहूर्त का समय रात्रि में 12:07 से प्रारंभ होकर रात्रि में 12:48 तक है। रवि योग का समय शाम में 7:47 से प्रारंभ होकर 24 जुलाई की सुबह 5:38 तक है। अमृत सिद्धि योग का समय शाम में 7:47 से प्रारंभ होकर 24 जुलाई की सुबह 5:38 तक है। सर्वार्थ सिद्धि योग पूरे दिन है।
आइए आज के अशुभ समय के बारे में जानते हैं। rahu kaal शाम में 5:35 से प्रारंभ होकर शाम में 7:18 तक है। गुलिक काल का समय दोपहर में 3:53 से प्रारंभ होकर शाम में 5:35 तक है। यमगंड का समय दोपहर में 12:27 से प्रारंभ होकर दोपहर में 2:10 तक है। विडाल योग का समय शाम में 7:47 से प्रारंभ होकर 24 जुलाई की सुबह 5:38 तक है। दुर्मुहूर्त का समय शाम में 5:28 से प्रारंभ होकर शाम में 6:23 तक है। भद्रा आज नहीं है। अग्निवास आज पृथ्वी पे है और शिववास आज कैलाश पे है, जो कि सुबह 11:44 तक है। उसके पश्चात नंदी पे है। दिशाशूल आज का पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। तो ये थी आज के पंचांग की संपूर्ण व विस्तृत जानकारी। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के संग। और हाँ, अगर चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। नमस्कार।